हाय गाइस, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं India post new vacancy 2023 के बारे में। गाइस जैसा कि मैं आपको बता दूं 30,000 से अधिक पद आ चुके हैं और नोटिस भी जारी हो चुका है। तो इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी देने वाला हूं कि आप अप्लाई कब कर सकते हो और किस डेट से आपका जो फॉर्म है वो ऑनलाइन होगा और इसकी फीस क्या होगी और Selection Process क्या होगा और क्या बदलाव हुए हैं इसमें, सारा कुछ बताने वाला हूं। तो इस वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है। तो जैसा कि मैं आपको बता दूं जो वैकेंसी आई थी रिसेंटली में, तो सबसे पहले चालीस हजार आया था, उसके बाद अड़तीस हजार कुछ आया था, ठीक है। उसके बाद बारह हजार आठ सौ अट्ठाईस पद आए थे, ठीक है। लेकिन अब जो आ रहा है वो तीस हजार, यानी कि जो जो अभी सिलेक्शन हो चुका है, जिन जो वैकेंसी आ गई है उसको जोड़ के बताएं तो अस्सी हजार कुछ पद हो चुका है, ठीक है। और इसको जोड़ लेते हैं तीस हजार जो नया पद आने वाला है जुलाई में, जुलाई क्या अगस्त तक भी आ सकता है, ठीक है। एकदम ये नहीं बताएंगे कंफर्म कि जुलाई में ही आएगा, ठीक है। तो टोटल एक लाख पंद्रह हजार तक पद हो जाएगा, ठीक है। इतनी वैकेंसी आ जाएंगी और भर भर के वैकेंसी आ रही है India Post GDS का। और जैसा कि मैं आपको बता दूं इस समय जो वैकेंसी आ रही है उसमें मेरिट काफी ज्यादा हाई जा रहा है, तो इससे आप घबराओ मत, ठीक है। आपको बस उम्मीद रखना है कि हाँ मेरा एक बार सिलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि इसमें कई सारी लिस्ट आती हैं। अगर आपका नब्बे है, अस्सी है, साठ है, सत्तर है, तो आप लोग फॉर्म डालते रहिए, क्या पता किसी में हो जाए। तो फिर से जो वैकेंसी आ रही है इसमें आप मौका मत छोड़िएगा, ठीक है। और आप लोग एक बार कमेंट करके बताइए कि क्या इसका एग्जाम होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, या मेरिट के ऊपर ही सिलेक्शन होना चाहिए। तो सबसे पहले आप साइड में देख सकते हो एक नोटिस जो जारी हुआ था, ठीक है, डाक भवन के द्वारा दिल्ली से, ठीक है। तो डाटा एंट्री सत्रह से बाईस जो कि आप साइड में देख सकते हो ऊपर ये चेकिंग होगा, और उसके बाद री चेकिंग होगा चौबीस से लेके चौबीस तक। और जो नोटिफिकेशन है वो सीधा अट्ठाईस सात दो हजार तेईस तक हो जाएगा। वैकेंसी की जो नोटिफिकेशन है आप साइड में देख ही सकते हैं, ये कर दिया जाएगा। तो I mean notification अट्ठाईस सात अट्ठाईस जुलाई तक हो जाएगा, वैकेंसी का आ जाएगा। उसके बाद आप फॉर्म वगैरह डाल सकते हो, और हो सके तो अगस्त भी आ सकता है, ऐसा नहीं है कि कंफर्म है जुलाई में, ठीक है। तो आप लोग रेडी रहो कि हाँ आने वाला है, इस चीज का ध्यान रखो। मैं आपको बता देता हूँ, जैसा कि मैं आपको बता दूं जो चालीस हजार की वैकेंसी थी उसमें काफी हाई मेरिट गया था, ठीक है। उसके बाद जो अड़तीस हजार नौ सौ बीस था उसमें थोड़ा डाउन था, और बारह हजार में और डाउन हो गया, ठीक है। तो अब तीस हजार जो आएगा तो भाई इसमें भी डाउन हो ही सकता है, तो आप लोग रेडी रहो। अगर आपके नंबर अच्छे हैं तो इस बार जरूर आप लोग अप्लाई करना। अब बात करते हैं इसमें आवेदन कैसे कर सकते हैं, कौन से कौन से लोग, ठीक है। और जैसा कि बता दूं कि देखो इसमें मेल फीमेल दोनों कर सकते हैं, और ये ऑल इंडिया वैकेंसी है, कोई भी भर सकता है कहीं से भी, ठीक है, किसी भी स्टेट से। और इसके एज लिमिट के बारे में बात करें तो एज लिमिट यही है अठारह से चालीस वर्ष, ठीक है। और इससे एसटी में थोड़ा पाँच साल ज्यादा एक्स्ट्रा मिल जाता है वो कैटेगरी के हिसाब से, ठीक है। और योग्यता जो है वो केवल टेंथ है, ठीक है।
योग्यता टेंथ पास होना चाहिए, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ पर माँगता है कि आपको साइकिल चलाना आना चाहिए, कंप्यूटर चलाना आना चाहिए। तो ये कंपलसरी नहीं है, अगर आप किए हैं तो ठीक है, नहीं तो अगर आप किए हो तो अच्छी बात है, नहीं किए हो तो कोई बात नहीं, आप भर सकते हो, ठीक है। और जो ये सिलेक्शन होता है, इसका किस तरीके से सिलेक्शन होता है, तो टेंथ का जो मार्क्स होता है ना उसी के ऊपर, ठीक है, मेरिट के हिसाब से ले लेते हैं टेंथ का, ठीक है। और इसकी जो फीस है वो केवल सौ रुपए है, तो सौ रुपए फीस है भाई, इसको तो भर सकते हो कोई भी लोग, ठीक है। काफी लोग सोचते हैं कि यार सौ रुपए फालतू में बर्बाद होगा अगर नहीं हुआ तो, तो भाई सौ रुपए की ही तो बात है, आप लोग भर नहीं सकते, क्या पता आपका हो जाए, चार पांच लिस्ट आती है इसकी। तो जैसे कोई अपडेट आती रहेगी मैं आपको बताता रहूंगा। तो इस वैकेंसी को ध्यान रखो, अट्ठाईस जुलाई तक या फर्स्ट अगस्त तक आ सकती है, ठीक है। सो आज बस इतना ही। Thank you so much for watching this video. Channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, यहाँ पर हम gds के रिलेटेड वीडियो डालते रहते हैं। और जैसे कि मैं आपको बता दूं, मैं भी एक इंडिया पोस्ट में ही वर्क करता हूँ, एम्प्लॉय हूँ, ठीक है। और ये जो वैकेंसी है ये सेंट्रल गवर्नमेंट की है, ठीक है। मैं भी एबीपीएम हूँ, ठीक है। तो thank you.